पहले इस वीडियो का आप सुन लीजिए, उसके बाद चर्चा करते हैं।
देखिए प्रियवर, मैं आपको बता दूँ कि Hindu को कभी भी Loud speaker में Azan होने से तकलीफ नहीं हुई है, और अगर होती तो अब से पहले यह मुद्दा होता। अब यह तकलीफ हुई है राज ठाकरे साहब को। राज ठाकरे ने यह मुद्दा एक, अ, अपनी राजनीतिक महत्वाकांक्षा को लेकर के उठाया है। उसके पश्चात जो राजनीतिक विचारधारा वाले, अ, जो Hindu लोग हैं उनके मस्तिष्क में यह बात फैलने लगी, फिर इसको फैलाया जा रहा है, फिर इनको मुद्दा बना दिया जाता है, नफरत के ये कारण बनते हैं। मैं सबसे पहले बता दूँ, इस बात में कोई शक नहीं है कि पूजा का कोई मतलब नहीं है Loud speaker से, इस बात में कोई शक नहीं कि भक्ति के लिए Loud speaker की जरूरत नहीं है, लेकिन प्रश्न इस बात का भी है कि जो Azan का समय होता है वो तो पांच मिनट का भी नहीं होता, और उस इतने कम समय में भी अगर कोई परमात्मा के नाम को नहीं सुन पा रहा है तो आप उसकी जहनियत को सोच सकते हैं, उसकी मानसिकता को सोच सकते हैं, वो कैसी है।
देखिए, Hindu को कभी Loud speaker से कभी दिक्कत हुई नहीं, कभी भी नहीं। ये पंडित जो बता रहा है ना, ये सच बात है, ये सही है। अगर Hindu को Loud speaker से Azan से दिक्कत होती तो आज से कम से कम पचास साल पहले ही हिंदुस्तान में दिक्कत हो जाती, लेकिन आज तक कभी हुआ नहीं। लेकिन जब से बीजेपी सरकार आया, भाजपा की सरकार आई, उसी वक्त से बस Hindu मुस्लिम और Azan Loud speaker शुरू हो गया। रही बात राज ठाकरे की, जो इसने कहा, बिल्कुल सच बात कही इसने कि पूजा के साथ Loud speaker का कोई महत्व नहीं रखता है, कोई वैल्यू नहीं है इसका कि पूजा के लिए Loud speaker, ये माइक चलाना, ये वो नहीं है। और दूसरी बात ये रही कि तुम लोग जो बजाते हो Loud speaker जो करते हो दो तीन चार घंटा पाँच घंटा के लिए, लेकिन हमारे मुसलमान, हमारे इस्लाम में हमारे मुस्लिम सिर्फ Azan कितने टाइम पढ़ते हैं? पाँच टाइम। पाँच टाइम में कितना मिनट लग जाता है? बस पाँच मिनट के लिए इतनी आवाज़ आप लोगों के बर्दाश्त होती नहीं। लेकिन तुम लोगों जब मंदिर में शुरू कर देते हो हनुमान चालीसा, ये कितने सारा घंटे बजा देते हो, लेकिन Azan से तुम्हें इतनी की दिक्कत है? असल बात ये नहीं है, असल बात यही है कि कुछ कट्टर Hindu है। ये नहीं कहता कि मुसलमान में नहीं है, मुसलमान में भी है, लेकिन Hindu में कुछ कट्टर लोग हैं जिन लोगों की वजह से हिंदुस्तान का माहौल बराबर से ख़राब किया जा रहा है। और ये सिर्फ ऐसे नहीं, ये हो सकता है कुछ लोगों के इशारा के वजह से हो रहा है। और ना तो ये पंडित जी तो बताया है, अगर दिक्कत होती तो इनको क्यों दिक्कत नहीं होती?
ये तो ज़ाहिर सी बात है। हाँ ये भी मुसलमान का विरोध करते हैं, लेकिन इन चीज़ों का नहीं जो तुम लोग करते हो, जो कुछ लोग कर रहे हैं, सिर्फ किसके लिए? Hindu मुसलमान को आपस में लड़वाने के लिए, अपना सत्ता को हासिल करने के लिए, अपने सत्ता को बरकरार रखने के लिए किया जा रहा है। लेकिन प्यारे दोस्तों, Hindu मुसलमान हमेशा से इस हिंदुस्तान में रहा है मिलजुल के साथ, और आइंदा भी रहेगा, ये कुछ करने वाला है नहीं है।